दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका plumber specialist चैनल में। दोस्तों आज की इस video में आपको Grohe का इस फ्रेम वाला कंसील सिस्टम लगाने के बारे में जानकारी दूंगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए ये वाला सिस्टम में ये सब मतलब ये खुला आता है, जैसे एंगल को ये सब कनेक्शन पाइप और इसका ये नट बोल्ट जो भी है सब मैं आपको डिटेल्स में भी लगा के बताऊँगा। यहाँ पे आप देख लीजिए इसके साथ में ये, क्योंकि ये, ये जो दोस्तों है स्टैंड वाला है और इसके साथ में इसका मतलब पहले से ही रैक बोल्ट का सिस्टम होता है और इसको लगाने के लिए सब रैक बोल्ट वगैरह भी आपको फिट करना पड़ता है पहले। तो ये जो काम है दोस्तों बहुत ही मतलब मगजमारी वाला काम है, इसको लेवल करके बिठाना पड़ता है। तो आज की इस video में आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा और साथ ही साथ इसको फिट करके बताऊंगा परफेक्ट मेजरमेंट के साथ में। यहाँ पे ये सब कैटलॉग भी दिया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों एंगल को लगाने के लिए यहाँ पे दोनों साइड में होल दिए गए, एक ऊपर की तरफ और एक साइड में। तो अगर आप कंसील यानी दोस्तों वाल में नहीं लेते हो, उसके लिए अलग से चंतर करते हो, आपका स्पेस है तो आप साइड से ले सकते हो पीछे से। और मैं यहाँ पे दोस्तों एक को पीछे वालों को मैं दोस्तों उसका जो है कवर लगा दूंगा और ऊपर से इसका पॉइंट करूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एंगल कोक का, यहाँ पे इसको ऊपर से ऐसे इसका जामनट खोलकर ऊपर से मैं पुश कर दूंगा। आपको ऐसे लगाना है जैसे मैं आपको लगाकर दिखा रहा हूँ। आप देख लीजिए। उसके बाद में दोस्तों अंदर से इसका जामनट आता है, उसको आपको ऐसे लगा देना है। और उसके बाद मैं यहाँ पे इसका कनेक्टर पाइप को मैं लगा दूंगा दोस्तों। ये नोजल सिस्टम है, जस्ट इसको पकड़ के पुश करना है। उसके बाद में आपको नाट नाट को ऐसे टाइट कर देना है तो ये अच्छे से लग जाएगा। और इसके बाद में इसका ऊपर का कवर मैं बाद में लगाऊंगा, अब देख लीजिए। अब जो दोस्तों यहाँ पे इस बाथरूम में मैं इसको कंसील में फिटिंग करने वाला हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों कि घीसी जो है काटा हो चुका है। अब मैं बैंड से इसका दोस्तों नाप ले लेता हूँ। यहाँ पे जो टुकड़ा साढ़े नौ इंच का टुकड़ा आ रहा है सॉकेट बाद, तो इसको मैं काट लेता हूँ ग्लैंडर से यहाँ पे। तो उसके बाद मैं इसको थोड़ा माज लेता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं इसको कच्चा फिटिंग करके देखूंगा और उसके बाद मैं नाप फाइनल नाप कर देखूंगा ये सही आता है या नहीं। उसके बाद में मैं इसको लुब्रिकेंट और वाशर देकर लगाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं इसको पुश कर दिया हूँ ऐसे। पहले सिंपल कच्चा फिटिंग करके मुझे नाप कर फाइनल देखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे साढ़े नौ इंच रखना है और फ्लोर का टॉप लेवल से जो बेंड का नीचे का हिस्सा है वो मुझे दोस्तों सवा सात रखना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं आपको अभी फाइनल बताऊंगा। तो अब मैं इसको जो है ये फाइनल आ रहा है, अब इसको मैं लगा देता हूँ, वाशर देकर परमानेंट फिक्स कर देता हूँ। तो कच्चा देखकर इसीलिए लगाया दोस्तों, अगर मतलब ये बड़ा छोटा होता तो मैं इसको काट सकता था, इसीलिए मैं इसको सबसे पहले कच्चा सैंपल में लाकर देखा हूँ, क्योंकि इसका परफेक्ट मेजरमेंट निकालने के लिए आपको इस तरीके का आपको काम करना पड़ता है। अब कितने से भी अच्छे से मापा आपको पहले आपको क्या करना है दोस्तों, कच्चा फिटिंग करके लगाना है, उसके बाद में अच्छे से फिट करना है। तो आप देख लीजिए वाशर देकर मैं इसको लगा दिया और मैं आपको फाइनल नाप कर बता रहा हूँ। यहाँ पे आप देख लीजिए दोस्तों सवा सात इसका नीचे का फेस बैंड का और उसके बाद में साढ़े नौ इंच सेंटर यहाँ पे मैं इसका रखा हूँ फ्लोर का टॉप लेवल से।
अभी दोस्तों यहाँ पे ये जो ये वाला जो बैंड है इसके साथ में आता है flush tank के साथ में, ये नब्बे एम का है, तो इसको जो है मैं नहीं लगाऊंगा क्योंकि वहाँ पे मैं चार इंच का बैंड अलग से लगा रहा हूँ, तो इसको नहीं लगाऊंगा, इसलिए इसका जो ये वाला फ्रेम है इसको मुझे निकाल देना है। ये आप देख लीजिए, इसको अगर आप लगाते हो तो वो काम में आता है। तो अब यहाँ पे मैं इसको फिक्स करूँगा, यहाँ पे इसको मैं बिठाऊँगा। ये Grohe का दोस्तों ये फ्रेम वाला कंसील सिस्टम आप देख सकते हो। अब जो है दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा दोस्तों, इसको कंसील करने के लिए यहाँ पे चार इंच का पाइप में ये नट रहा है, लेकिन जो कंपनी के साथ में जो इसका दोस्तों सेट आया था उसको अगर मैं लगाता यहाँ पे तो वो, वो काटना नहीं पड़ता। अब मुझे इसका फ्रेम को काटना पड़ेगा। आप देख लीजिए इसको लगाने के बाद में यहाँ पे ये वाल से थोड़ा बाहर निकल रहा है और यहाँ पे ये वाला जो आप देख सकते हो दोस्तों ये रेक बोल्ट है, तो ये वाला मैं दोस्तों हेवी वाला अलग से रेक बोल्ट लाया हूँ इसको लगाने के लिए। ये वाला सिस्टम आप देख सकते हो इसका हेड सिस्टम है, ताकि अंदर कंसील में दोस्तों जब आप कॉमोड लगाऊंगा तो ये घूमेगा नहीं। तो इसके हिसाब से मुझे यहाँ पे दोस्तों रेक बोल्ट का साइड में हल्का इसका इसका फ्रेम को काटना है, जिस सीधा में इसका रेक बोल्ट आएगा। अब देख लीजिए यहाँ पे दो इसका रेक बोल्ट आता है, उसको मैं काट कर निकाल दिया हूँ हल्का ऊपर की तरफ से। और उसके बाद मैं यहाँ पे जो चार इंच का पाइप के लिए फ्रेम नट रहा था इसको भी मुझे काट कर निकालना है हल्का। ये क्या ये नहीं काटूंगा तो ये कंसील नहीं होगा वाल के अंदर, क्योंकि चार इंच का पाइप जो कंसील है उसके अंदर ये नट रहा था ये, ये वाला फ्रेम, क्योंकि वो दोस्तों 110 एम mm का पाइप है और इसके साथ में आया था 90 एम mm का पाइप। अब देख लीजिए। अब उसके बाद मैं इसको दोस्तों फ्रेम से निकाल कर मैं इसका एंगल को जो है एंगल को का जो पॉइंट है उसमें मैं ब्रास एल्बो के लिए लगा लूँगा। तो इसमें टेबल टेप लगा दिया हूँ। अब इसमें हल्का सॉल्यूशन देकर इसका ब्रास एल्बो को मैं यहाँ पे अच्छे से लगाऊंगा। और दोस्तों आप लोग video को लाइक करना भूल जाते हो दोस्तों, video को लाइक करिए और इस चैनल में अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए यहाँ पे। तो लाइक करते जाइएगा दोस्तों, आप लोग लाइक नहीं करते हो। अब जो है दोस्तों यहाँ पे इस flush tank में दोस्तों आपको ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ब्लैक टेप या फिर आपको सिलिकॉन लगाना है। इसके अंदर जो एक गैप आता है दोस्तों बाहर के साइड से, तो इस इसको आपको क्या करना है दोस्तों, ब्लैक टेप या फिर सिलिकॉन से कवर कर देना है। क्यों करना है मैं आपको भी बताऊंगा। और उसके बाद मैं यहाँ पे जो नट मैं अलग से मंगाया था इसको मैं अच्छे से टाइट कर दूंगा यहाँ पे दोस्तों एसएस का। तो ये जो दोस्तों इसका मतलब हेड वाला ये नट है यहाँ पे, तो यहाँ पे रेक बोल्ट लगाने के बाद में अब इसको मैं कंसील में बिठा दूंगा। और यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, इसको बिठा कर आपको यहाँ पे ये ऊपर नीचे करने का सिस्टम रहता है, आप नाप कर आप ऊपर नीचे इसको कर सकते हो, मतलब बेंड को और flush tank का जो पाइप आउटलेट का पाइप इनलेट का पाइप है उसको लेवल करने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं पचहत्तर एम सेंटर कर कर इसको मैं सेट कर दिया हूँ यहाँ पे। और उसके बाद मैं दोनों तरफ साइड से और ऊपर से यहाँ पे बबल लेवल देखकर सीधा देख, देख रहा हूँ। यहाँ पे फ्रेम जो है बिल्कुल सीधा रहना चाहिए यहाँ पे। और ये वाला भाग आप एडजस्ट करने के लिए ऊपर नीचे कर कर उसके बाद में आपको दोस्तों अगर सही नाप में आ रहा है उसके बाद में आपको इसको फिक्स कर देना है अच्छे से, ताकि आप ऊपर नीचे ना हो सके।
तो अब जो है दोस्तों देख सकते हो लेवल करने के बाद में अब ऊपर का मैं इनलेट का जो है कनेक्शन वाटर के लिए उसको मैं कनेक्ट कर दूंगा यहाँ पे। तो नाप कर यहाँ पे पाइप काट लिया था। अब मैं इसको टी और फोर्टी फाइव से इसको अंदर लूँगा। यहाँ पे दो इंच अंदर जाएगा, इसीलिए टी और फोर्टी फाइव मारकर अंदर घिसे में लाइन को ले चुका हूँ। अब इसका आड़ा लाइन ब्रास एल्बो से इसमें कनेक्ट करूँगा। जितना बड़ा टुकड़ा रहा है इसको मैं नाप लेता हूँ। तो दोनों तरफ अब इसको सॉल्यूशन देकर पुश कर दूंगा यहाँ पे। अब देख लीजिए, अब इसमें भी मैं सॉल्यूशन दोनों को मैं दे देता हूँ और इसको पुश कर दूंगा। ये आप देख सकते हो अब जो है वाटर का कनेक्शन हो गया है। अब दोस्तों आपको फाइनल नाप कर आपको सही से देख लेना है, जैसे मैं अभी आपको नाप कर बता रहा हूँ ये इसका घीसी जाम करने से पहले। तो यहाँ पे आपको साइड से ऐसे आपको अच्छे से देख लेना है दोस्तों, ये फ्रेम जो है कितना अंदर बाहर हो रहा है। तो यहाँ पे अब आड़ा जो दोस्तों इसका लेवल है बबल लेवल, उसका आपको ध्यान में रखना है कितना आउटसाइड में या बाहर या अंदर हो रहा है। तो जिस साइड अंदर आएगा आपको अंदर लेना है और जिस साइड बाहर जाएगा आपको बाहर लेना है। और यहाँ पे तो आप देख सकते हो बेंड का टॉप से इसका पचहत्तर एम एम मैं फ्लैश जो पाइप है उसका सेंटर रखा हूँ। तो अब जो ये दोस्तों फाइनल फिटिंग जो है हो चुका है। अब मैं इसको दोस्तों अच्छे से जाम करूँगा यहाँ पे। ये आप देख सकते हो ये पौने इंच का ये सी बी सी पाइप के लिए वाटर का इनलेट के लिए इसमें ये प्रेशर पंप का कनेक्शन है। अब ये इसका ऊपर का मैं कवर को लगा देता हूँ यहाँ पे, आप देख लीजिए। तो ये अब अच्छे तरीके से मैं मेजरमेंट कर कर दोस्तों ये जाम कर दिया हूँ और नाप कर भी देख लिया हूँ। तो बैंड का टॉप लेवल से पचहत्तर एम एम flush tank का और जो है दोस्तों पाइप का सेंटर है। और दोस्तों फ्लोर का टॉप लेवल से साढ़े नौ इंच जो है बैंड का सेंटर है यहाँ पे। तो अब जो है दोस्तों ये जाम हो रहा है, आप देख सकते हो। मैं इसको रेत और सीमेंट को देकर अच्छे से इसको जाम करूँगा यहाँ पे। आप देख लीजिए दोस्तों नट जो जहाँ पे बोल्ट आता है वहाँ पे अच्छे से आपको मसाला देना है ताकि अंदर कोई मतलब ये दिक्कत ना हो, ये घूम ना जाए, आपको अच्छे से जाम करना है। तो जाम करते हुए भी आपको दोस्तों बबल लेवल आपको बिठा कर रखना है और आपको चेक करना है कि कितना अंदर बाहर फ्रेम अगर हो जाता है तो बहुत ही दोस्तों ख़राब दिखेगा और क्या है टेढ़ा बाका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये फ्रेम जो है दोस्तों इसमें क्या है रेक बोल्ट अगर आप एक बार अच्छे से लगा देते हो मेजरमेंट करके तो बाद में आपको रेक बोल्ट ड्रिल करके लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है। ये वाला बेनिफिट है, खाली आपको कोमोड आपको पुश करना रहता है इसका। और यहाँ पे इसका जो फ्रेम है ये प्लास्टर जो है दोस्तों वाल का प्लास्टर उसका पूरा लेवल में होना चाहिए। यहाँ पे थोड़ा सा भी बाहर नहीं होना चाहिए, उसके थोड़ा सा अंदर होगा चलेगा। और इसका जो मतलब मिनिमम मैक्सिमम है उसके लिए आपको कुछ करना नहीं है, बस आपको प्लास्टर का जो लेवल में आपको रख देना है। और इसका कवर जो है दोस्तों काफ़ी बाहर, इसका अंदर बाहर होता है, कोई दिक्कत नहीं है, वो चल जाता है यहाँ पे।
Dosto उम्मीद करता हूँ आपके video अच्छा लगा। Video अच्छा तो video like comment share जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी दूसरे video के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, बाय बाय।